नमस्कार, आप देख रहे हैं Pragati Media. Corona virus से हम सभी परेशान हैं। कुछ जगहों पर आर्थिक समस्या काफ़ी ज़्यादा हो गई है व कुछ जगहों पर बीमारी की समस्या ज़्यादा हो गई है। वैश्विक महामारी Corona Virus से सबसे अधिक प्रभावित 10 देशों की लिस्ट में भारत अब नौवें स्थान पर आ गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए ताज़ा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में कोरोना के सबसे अधिक नए मामले सामने आए और काफ़ी मौतें हुई हैं। 24 घंटे में सात हज़ार नौ सौ चौंसठ नए मामले सामने आए हैं, जबकि दो सौ पैंसठ लोगों की मौत हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा भारत देश में कोरोना संक्रमितों की कुल तादाद बढ़कर एक लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ तिरसठ हो गई है, जिनमें से बयासी हज़ार तीन सौ सत्तर लोग स्वस्थ हो चुके हैं। अब तक चार हज़ार नौ सौ इकहत्तर लोगों की जान जा चुकी है। अच्छी बात यह है कि स्वस्थ होने वाले मरीजों की तादाद में भी तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। रिकवरी रेट बढ़कर सैंतालीस दशमलव चालीस फीसदी हो गया है। कोरोना संक्रमण रोकने की तमाम कोशिशों के बाद भी कई बड़े शहर केंद्र सरकार के लिए चुनौती बने हुए हैं। ये शहर हैं दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, अहमदाबाद, ठाणे, कोलकाता और हैदराबाद। बीते 24 घंटे में राजधानी दिल्ली रिकॉर्ड में 1106 नए केस सामने आए हैं। दिल्ली में संक्रमितों की तादाद 17,000 के पार जा चुकी है। अब तक तीन सौ अट्ठानवे लोगों की जान जा चुकी है। वहीं दुनिया में कोरोना से ठीक होने वाले की तादाद छब्बीस लाख इकसठ हजार से ज़्यादा हो गई है। अब तक कुल साठ लाख तैंतीस हजार से अधिक कोरोना संक्रमित हैं, जबकि तीन लाख छियासठ हजार आठ सौ से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है। धन्यवाद।